चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद।
पृथ्वी पर रहने वाले सभी के जीवन का आधार जल है। सभी ग्रहों में पृथ्वी अपने आप में अनोखा ग्रह इसलिए है कि यहाँ पर जल है। मगर वर्तमान में जल संकट एक विकराल और गंभीर समस्या बन चुका है। इसकी लगातार कमी से आने वाला समय बहुत भीषण होने वाला है। बढ़ती गर्मी ने इस समस्या को और बढ़ा दिया है। आज हमारे देश के बड़े बड़े शहर और दूरस्थ इलाके सूखाग्रस्त होते जा रहे हैं। एक बड़ी आबादी को पीने के लिए स्वच्छ पानी तक नहीं मिल पा रहा है। जल का हमने दुरुपयोग बहुत किया है। हम अच्छी तरह जानते हैं कि हमारे उपयोग लायक पृथ्वी पर जल केवल तीन फीसद है और इसका स्रोत नदियाँ, झील, तालाब, भूजल हैं। लेकिन दोहन के कारण आज यह भी अपने अंतिम चरण में है। लगातार उद्योग, कृषि और प्रति व्यक्ति जल की मांग बढ़ रही है, जबकि जल की आपूर्ति लगातार घट रही है। इसका प्रमुख कारण है जल संसाधनों का अति दोहन और बढ़ता प्रदूषण, गलत नियोजन और जल संरक्षण को सरकार और आम लोग दोनों उदासीन ही देखे गए हैं। अगर हमने इस संकट पर काम नहीं किया तो निश्चित रूप से हमारा जीवन और इस पर अन्य निर्भर जीव खत्म हो जाएंगे। महिला पर्वतारोही अन्ना फ्लेमिंग ने बताया कि सिर्फ आसान कामों में पुरुषों के बराबरी करने के बजाय पर्वतारोहण जैसे कठोर, श्रमसाध्य, रोमांच तथा जोखिम से भरे काम करना एक महिला के लिए भी संभव है। ऐसी दुरूह और जानलेवा चढ़ाई लंबे समय तक करते रहना विश्व की अन्य महिलाओं के लिए भी एक संदेश प्रदान करती है। भारत की बछेंद्री पाल ने भी माउंट एवरेस्ट फतेह करके विश्व में अपना नाम रोशन किया है। जीवन के रोमांच का सही आनंद लेना हो तो ऐसे चुनौतीपूर्ण कार्य को करके ही लिया जा सकता है। पर्यटन स्थलों पर मौज मस्ती करने में और माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करने में उतना ही फ़र्क है जितना कृत्रिम और असली स्वर्ण आभूषणों में होता है। इसके लिए पूरा जीवन लग जाता है, तब कहीं जाकर ऐसी सफलताओं का स्वाद मिलता है। जिसने यह स्वाद एक बार चख लिया, वह जीवन में किसी भी अन्य जोखिमपूर्ण कार्य को करने में नहीं झिझकेगा। मातृभाषा का जाति, धर्म और लिंग से कोई मतलब नहीं होता। वैसे ही जैसे दोस्त दोस्त होता है, उसमें जाति, धर्म या लिंग नहीं देखा जाता। हाँ, सत्ता का प्रभाव ज़रूर होता है। भाषाओं पर सत्ताएँ तय करती हैं कि अमुक भाषा सत्ता की भाषा है, इसलिए इसे आगे बढ़ाना है और अमुक को कोई खास तवज्जो नहीं देना है। भाषा का जुड़ाव संस्कृति से होता है और संस्कृति एक धर्म है, समुदाय, संप्रदाय या जाति विशेष ही की नहीं होती, बल्कि उसमें सामूहिकता होती है। एक भाषा जिस संस्कृति को अभिव्यक्त करती है, वह उस समाज के हर वर्ग के समान योगदान से बनी होती है। दरअसल भाषाएँ धर्म के अनुरूप नहीं चलती, बल्कि धर्म भाषा चुनती है और कुछ धर्म कुछ भाषाओं को अभिजात्य या देवभाषा या फिर धार्मिक भाषा बनाते हैं। इस प्रक्रिया से भाषाएँ कमज़ोर होती हैं। भारत से मॉरीशस में कौन लोग गए, उसका समाजशास्त्रीय अध्ययन हो चुका है। धर्म से भाषा को जोड़ना सामूहिकता का विरोध है। मौसम की मार के माध्यम से वर्तमान आधुनिक जीवन की बहुत मार्मिक सच्चाई बयान की गई है। एक तरफ निरंतर बढ़ते वैश्विक तापमान पर चिंता व्यक्त की गई है तो दूसरी तरफ औद्योगिक उत्पादन और विलासिता पूर्ण जीवन शैली के कारण बढ़ते जा रहे बेलगाम कार्बन उत्सर्जन के लिए विकसित और विकासशील देशों का संघर्ष यह सही है कि बदलते मौसम के लिए हर देश बराबर का जिम्मेदार है और अगर तापमान बढ़ता है तो इसका खामियाजा हर देश को उठाना पड़ेगा। विनाश से कोई नहीं बचेगा। इस हकीकत को ईमानदारी से स्वीकार करते हुए प्रत्येक देश को आरोप प्रत्यारोप की राजनीति से ऊपर उठकर समुचित गंभीरता से पर्यावरण की रक्षा और इसमें वांछित सुधार की तरफ ध्यान देने की आवश्यकता है। पूरा देश तरक्की की सुबह और बहुमंजिला प्रासादों से अंतरिक्ष छूने के ख्वाब देखता है, मगर बहुत से लोग हैं जो सड़क पर छूट गए। सड़क भी वह जो लगातार मरम्मत के बहाने टूट-फूट और गड्ढों से भरती जा रही है। सड़क पर छूटे लोग अब क्या करें? क्या उन्हें भी अच्छे दिन आने के सपने देखने की इजाज़त है? सपने देखते लोग सड़कों पर बैठे थे, टूटी पगडंडियों तक आ गए। किसी ने उनसे पूछा था कि आपको कितने दिन हो गए सड़क पर धरना लगाए? अब ऐसी बातों का भी भला कोई जवाब हो सकता है? ज़्यादा पूछा जाए तो यही जवाब देंगे कि सड़क पर तो हमारा हमेशा धरना रहा है, आप हमारे धरने के दिन ना गिनिए। कोशिश कीजिए कि साम दाम दंड भेद की कोई भी नीति अपनाकर यह धरना उठाना है। हमारा यह धरना वैसे अभी नहीं, बहुत दिन से है। होश संभालने के बाद पता चला कि यहाँ अक्ल और रुचि नहीं, सिफारिश और सिक्कों की चमक देखी जाती है। जब इसके धुरंधर इन सब सीटों को हथिया लेते हैं तो हमारे लिए जो बचता है वह है कमतर पाठशाला और आर्थिक संकट में घिरे हुए विश्वविद्यालय। एक अनार है और सौ बीमार है। इस इस्तीफा देकर अनोखा कार्य करता है तो बाईस उसकी जगह लेने को तैयार बैठे होते हैं। लोग आजकल गद्दी छोड़ते कहाँ हैं, जाने की तैयारी कर भी लेते हैं तो अपना नाती पोता वहाँ भिड़ा जाते हैं। कुछ लोग बीते युग के आदर्शों को रोना रोते हुए इस्तीफा दे गए तो उनकी अक्ल का मातम ही मनाया जा सकता है। एक ही हाथ उनके समर्थन में नहीं उठा। किसी समूह ने उनके हक में धरना नहीं दिया। होश संभालने के बाद से ही कुछ लोग अपने साथ होती ऊंच नीच के विरोध में धरना देने की बस सोचते रहे हैं, लेकिन ऐसी बातों पर भी कोई धरना लगाता है कि हमें सही जगह पढ़ने के लिए नहीं मिली, योग्यता अनुसार नौकरी नहीं मिली, मेहनत करके फसल की बुआई की तो उसका सही मूल्य नहीं मिला, अनुदान बंटने लगा तो वंचितों से अधिक उसके बिचौलिए प्रमुख हो गए। स्वनामधन्य नेता इस देश का बोझ उठाते उठाते दोहरे हो गए। उनका दारुण दुख देखा नहीं जाता। उनके हक में भाषण दिए जा सकते हैं, लेकिन उनके लिए धरने नहीं दिए जा सकते। हाँ, यह अवश्य किया जा सकता है कि अगर किसी समूह ने न्याय के लिए धरना दिया तो उसे निशाना बनाने के लिए उन्हें देशद्रोही, विपक्ष की कठपुतलियां या फर्जी करार दे दिया जाए। समाप्त।